नमस्कार दोस्तों मैं हूँ आपका दोस्त आपका पोष्ट और आप देख रहे हैं आर्क लेट तो दोस्तों तारिक है तीन सेफ्टमर 2023 और यहां पर आपके सवाल मेरे जवाब का 232 एपिसोड यानि कि 232 एपिसोड लेकर आपको सामे में हाजिर हूँ वीडियो पसंदा दो कि अजिक करें कि अपके सवाल सेटर डे के संडे को बेज़ रहें तो मैं उनसे मां भी चाहूंगा कि मैं सेलेक्ट नहीं करता है तौर रात-बाराफ़जे तक कही रहता है उसके बार वह सारे लोगों ने नाम फिर से नहीं लिका उनके सवाल सेलेक्ट हो गया हैं जिनके कर सकते हैं अगर आप आना चाहते हैं तो आप मुझे अपना मुबाइल नंबर और नाम मुझे मुझे वार्षप कर दीजिए नो और दस सक्टेमर को में पटना में एबलेवल होगा तो चलिए शुर्वार करता आपके शौल मेरे जौब का 232 एपिसोड यानि 232 एपिसोड और देखते हैं सबसे पहला सवाल इनका है तरह करें प्लवल हरियाना से लिखायेट है और इनका सवाल क्या है सवाल कर मेरा सवाल है क्या कि अपना पियएल मिष्टेक्स को पढ़ने की सबसे बढ़이約 20 है अपने पीयल शौटेद information का सबसे बढ़ियां सोर्स आइसा मुझे लगता है कि मुझे आइडिया आया तो डीप में अपनी मिष्टेश दिखाए ते बहुत अच्छी बात है आपको ये आइडिया आगे अगया हम दोके बोलने से एक नहीं आइडिया आ रहा है खुद भोखुद अतारत ये तो बहुत अच्छी बात है कि एक्सल मेंटेंड करना है और एक्सल मेंटेंड वही बात के लिए कि अपनी गलती पकड़ जाए मैं कई बार हजारों वीडियो में बोला हूँ कि भाई अपना एक्सल मेंटेंड करीए जो आप टेड लेते हैं उस को मेंन लिखिए कि मैंने कौन से स्टॉक लिया कितने प्रैस पर लिया किस लिया और वह चीजें फिर आप साम में या एक सब्ता बात देखिए कि पूरा एक सब्ता क्या हुआ हुआ वहां पर आपको अपनी गल्टी पकड़ना जाए तो अच्छी बात है कि इतने सालों से बो अपनी गल्टी को अनलाइज कर पाते हैं कि हां आप से आथि मिश्टेक क्या हुआ था लेकिन उसमें सबसे इंकॉर्टन ये पार्ट भी है कि आपको लिखना पड़ता है कि आपने किसी स्टॉक को खरीदा तो वाय क्यों खरीदा ऐसे तो नहीं ले लिया कि बस अच्छा ल को देखिए अपने सीट को देखिए और आप वहां पर अपनी गल्ती पकड़ सकते ये अच्छा तरीका बढ़िया तरीका है सब को करना चाहिए अपना एक्सेल में लिखेंगे नहीं पता किसे चलिए कि गल्ती कहा हो बिल्कुल सही है दूसरा सवाल है इनका दिपक जी लि अब देखिए मैं को लिखें हैं हैं अब यह चाह रह 56 मैं फजय को मालिक इतने लिख रहे नहीं तो मैं मैं भी लिख फ्राइब लिख दूवा इस एंट रहते निस वाजा से कभी कभी तो जानना चाहता हूं जो भी अधायन के सब्सटेन कारनी होती है एक्स्परियेंस एक को यह decide करना होगा कि आपकी subject पर डालना चाहिए क्या आपका theme है क्या topic है क्या और आपका specialization शुकेतन की expert आपकी expertise किस चीज में आप किस चीज के specialist है किस चीज में आप expert है किस चीज में आपकी knowledge बहुत अच्छी है आप उसी के according डाले जैसे मेरा trading related है अब मुझे कहगा खुछ kitchen वला डालो चाहना में नहीं डाल पहूंगा पौसिबल नहीं है सुसार द़ा नहीं, कहिए क्यों शुसरे के बहुत बता पहूंगा expertise नहीं मेरे उसятся reicht, मैं मैनना है कि गोटी के expertise उस चीज में आता है जिस चीज का काम करता है जिस चीज से वह जुड़ा हुआ रहत है, इस में उससे एक्सपर्ट होता है। अदर्वाइज भारत में तो धो ईना घ्मीन शन्ट और राय शन्ट टो भाहुत सारे मिलते हैं। जिसके पास दिखें ग्यांत का भंढार पड़ा है। तो जिसके पास राय का भंढ आर पड़ा हूगा तो इस तरह की चीजे तो आपको बहुत सर मिलें लोगे आपको ऑक्षय्ली, आपको ँसक प्रस्ट प्लेग प्लेपके अक्षित सही किस जगह पर स्पीशलिश्ट है किस चीज की है आप उसे जुड़ा हूए भूर तो देखे कि उस तरह के चीजिद एक यूटूब पाइबल है और है तो आप उसमें और बहतर देसकते हैं जो आप यह एल फैक्ट पाहट नहीं प्रीक का बाता है तो सारी बेचाए लेकिन हूंप सब्सक्राइब ने अखिया है तक यहां से खरीदा यहां तक गया। इसको खत्म किया profit बनाया तो यह मेरी specialist है कि मैं live में करके दिखा सकता हूँ से थावा में है ना क्योंकि मुझे उसमे specialist हूँ मैं expert हूँ मैं कर लेता हूँ trading तो मेरा वहां पर पकड़ है इसी तरह trading psychology मेरी उसमें पकड़ है कि मैं आपको trading psychology को चाहूँ अगर आप मुझे पूरा सुनेंगे तो आपकी trading psychology बहुत ठीक हो जाए तो expertise है आपका क्या इसमें expertise है और आपका उसमें क्या content अगर यूट्यूब पर है तो उसमें आप क्या बहतर कर सकते हैं अगर यह चीज़ें आप पकड़ लेते हैं तो आप जरू करता है लेकिन request है कि आप वही चीज़ डालेगा जिसमें आप का specialization है जिसमें आप expert है otherwise किसी को देख के मैं जहें वह कर रहा है तो मैं भी करूंगा ऐसे नहीं करना expertise होना चाहिए आपको expert होना चाहिए उस पर टॉपिक पर जिसका वीडियो डालने वाले है शुरुवात में जब आप वीडियो दिमाग में ले आते हैं तो सबस्पर एक थौट आता है कि इस topic पर subject बनाना इस topic पर वीडियो बनाना तो उसको आप लिखते है कि इसके अंदर तो मुझे वहाँ पर movement point दिमाग में गार कि market के पहले क्या देखना है market के बाद क्या देखना है stocks में क्या देखना है moment क्या देखना है candle क्या देखना है चोटे चोटे में topic उसके नीचे बहुत सारे point बुलेट के दूपिक वह सारे आपको note करने पड़ते है फिर उस point पर आपना पड़ता है और आपका एक content create होता है आप जब आप content बनाएंगे तो आपको पता चल जाएगा कि यूट्यूबर कितरा मेहनत करता है मैं आपने आपको मानता ही नहीं है इसलिए आप देखते हों कि ना तो मेरे video में special effect आता है ना तो मेरे thumbnail उस तरह को होते है अट्रे internet की video बनाने के लिए तीन घंटे का मेहनत लगता है और लोग उसको एक second में देखके like और dislike मार लेते हैं पता नहीं क्या से I don't know अब आपको पता चल जाएगा तो आप जरूर डालिए जरूर करिए शुरुवात में दिक्तत होगा लेकिन देदरे आपको आदत हो जाएगी continue करते रहेंगे तो फिर आप आसानी से विडियो बना पाएंगे ठीक है दिबग जी आगे बढ़ता हूं और अगला सवाल है मयंक जी का जुनागर गुजरात से लिख रहे हैं मेरे पास ट्रील का सेर है असी के प्राइस से प्लीज उस पे आपका क्या व्यू बता सकते हो एन तोड़ता है उपर या नीचे तो आपको अडिशियल लेना होगा तो दोनों इस ट्रील का स्टॉक हलांकि यह ज्यादा रडार पर नहीं आता है ट्रील वैसा स्टॉक नहीं है जिसमें आप ट्रेडिंग कर पाएं त्रील क्या है वो रेक्टिफायर बनाती मतलब स्टॉक निचे आने पर निकल जाना है अधरवाइज जब तक यह नब्वेक ऊपर है आप टिके रहिए एक सो पचीस की उपर निकलने बाद यह एक सो पचास तक के भी लेवल दिखा सकता है अब आपने PBR का पूट ऑप्शन लिया हुए ना पिवयर का आपने क्या लिया है पचास पर लिया था अब देखें दिक्कत की जब तक यह अथारा सो की लेवल को ब्रेक नहीं करेगा आपका गल्वेंट नहीं आएगा ऐगा अथारा सो कूपर निकलेगा तो मुमेंट तो फिर आपका call option में loss हो सकता है इस बात की संभाबना यहां पर दिखाई दे रहा है तो यह ध्यान रखे PBR के उपर और नीचे में तो 1760 के नीचे आए तो निकल जाना है call option से 1800 को उपर जाएगा तो रुखे रहेगा वेट कर लीजिएगा थिए यहां जी आगे पढ़ता हू इसता सरद सरत तारफए सरत तार तर फेजनें मुलूंद मुंब़री से लिखा है पांच मिनट चार्ट पे ड् initi बॉलरट्री ज्यादा फोट्यावीจะ पांच मिनट चार्ट से पंदरा मिन क्या चार्ट पर काम करने पर क्या benefit कि प्रक्रना हो सकता है please answer me in detail okay इसको मैंने कई बार समझाया है लेकिन चुकि हम लोग वीडियो skip करकर के देखते हैं मैंने कई बार हजारों वीडियो में यह भी समझाया है कि किस तरह से आपको बड़े टाइम फ्रेम चोटे टाइम फ्रेम में क्या का difference होता है लेकिन लोग सुनते नहीं है देखते नहीं skip कर देते हैं तो यह problem होता है तो आपको मैं यहां पर समझाने की कोसिज करता हूं सरची और चुकि आज आपने भेजा है किसी और का सवाल होगा पिछले दपा इस वज़ा से आपने इस चीज को नहीं स्किप कर लिया होगा आज आपका सवाल है तो आप ज़रू ध्यान दिजिएगा मैं यहां पर एक example समझाता हूं देखिए क्या होता है यह आपका महला है हमेशा याद रिखिए example ऐसे हो जो आपके समझ में है यह आपका महला है colony है जहां आप रहते हैं ठीक है ओके और जब आप colony में in tr कर रहे यह road है अपका तो यहां पर है एक सोल सुरेज का गर या लेफ्ट गलिख रह यहां पे मुवकेश यहां पर राध है सियाम या आधाप समझ लिजिए और यहां पर है मोहन का घर ठीक है और यहां पर फिर काली का घर यहां पर फिर गनेश का घर ऐसे और यह सब है 100-100-100m की दूरी पर या 50-50m की दूरी पर distance है, ठीक है, ऐसे, 50-50m, अब आपको यह पता है कि सबके यहाँ गर आपको जाएं तो आपको जाएं तो आपको कैसे करना पड़ेगा, दिखिए, आपको कैसे आपको तुरंत तुरंत आपको टरंड मारना पड़ेगा, तुरंत तो आपको तुरन तुरन गली में मुढ़ना पड़ेगा, इसका मतलब क्या है, कि आपको यहाँ पे direction नहीं मिल पाता है, कि actually आपका stocks इस छोटे time frame पे जाना किधर चाहता है, direction नहीं मिल पाता है, लेकिन अब आप highway पे चले जाएगे, highway, highway, state highway, या national highway, वहाँ पे आप बाइक जब चाह रहे हैं, या car लेके जा रहे हैं, तो आपको वहाँ पे लिखा रहता होगा, 20 km आगे है petrol pump, या आगे लिखा होगा 35 km दूर कलकत्ता, ऐसे एक example दे रहा हूं, कलकत्ता लिखा होगा, तो आपको पता है कि अगर हमको petrol लेने जाना है, तो हमको 20 km मुढ़ना ही नहीं 20 km, यानि कि आपको कहीं नहीं जाना है, सीधा चलते जाना है, कलकत्ता जाना है, तो सीधा चलते जाना है, क्योंकि distance आपको पता दिया गया, तो बड़े time frame पर आपको volatility नहीं मिल रही है, बड़े time frame पर आपको fluctuation नहीं मिल रहा है, बलकि direction मिल रहा है, ये बड़ा रास्ता ह आपको direction मिल रहा है, clear direction मिल रहा है, noise खतम हो गया, अब आपको इस तरह से दाएं बाएं बाएं नहीं भूमना है, बलकि किले direction होता है, इसी तरह से stock market में भी छोटे time frame पर volatility और noise यह दो जादा होता है, आपको तुरंट से उपर तुरंट से नीचे करवाएगा, यह उसका नु तो नुकसान क्या है, कि volatility जादा होती है, direction नहीं मिल पाता है, फाइदा क्या है, आपको entry जल्दी मिल जाती है, चोटे time frame पर, entry तुरंट मिल जाएगा, क्योंकि लोगों को तो अंदर में रहता है, कि entry जल्दी से कर लोग चोटे time frame को यूज़ करते है, entry जल्दी मिल तो यह फाइदा होता है, चोटे time frame बड़े time frame का यह difference होता है, clear बात समझ मागे है अब आपको, अब उम्मीद है, चुकि आपने अपना ही सवाल भेजा है, तो आप यह वाला answer ज़रूर पूरा सुनिएगा, मेरे क्याल से, ने तो लोग करता है, अच्छे यह दूसरे का सव सवाल है, तन्वीर आलम जी डैली से लिख रहा है कि मेरे पास hero motocorp का 2990 की buying है और बलरामपुर चीनी 395 की buying है, target और stop loss क्या होगा, hero motocorp 2990 का लिया होगा, चलते है, यहाँ पर hero motocorp 2990 का है, और 2927 चलना है, देखिए, stop loss यहाँ पर यह multiple support ले रहा है, तो stop loss तो भीए 2890 का ल stop loss बन रहा है, अब 2927 चलना है, वहां से 30 point लीचे, 890, 880 पकर लिए, वह आपको stop loss है, कट गया तो खतम हो, 3000 इसका resistance ही रहा है, अगर यह 3000 को break करता है, रहन 3100 से 3200 के target मिलेगी आपको, दूसरा है बलरामपुर चीनी, आपने 295 पे लिया है, तो 395 पे आपने लिया है, कोई चीनी का डिमांड बढ़ना है, सरकार की गारी में लग बलरामपुर चीनी को पकड़ के चल सकते हैं, लेकिन 370 का च्छोटा से stop loss maintain कर लीचे, तो यह है तनवीर आलम जी का सवाल, पे मेरा जवाब, अगे बढ़ता हूँ और अगला सवाल देखते हैं, किनका है, अगला सव माजी लिख रहे हैं, मैं असोक लिलेंड के 300 सेर और IRFC के 1000 सेर पर्चेस करना चाहता हूँ, पिलीज इंटी और स्टॉपलोज बताएं कि आप करेंट सीमपी पर ले सकता हूँ, दो साल के लिए, आपने वीडियो ही नहीं देखा मेरा असोक लिलेंड वाला, मैंने डाला था तो अगर यह आपको 170 के आसपास मिलें जरूर लिजिए, नहीं लेना चाहते हैं तो फिर 190 के ऊपर निकल जाए तब लिजिए, आई-RFC 35 पर दिया हुआ, 25 पर दिया हुआ, श्टॉक लोग नहीं ले रहे तो खैर कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, अभी आपको यहां पर म सकता है, लेकिन अगर यह ज्यादा बहतर होता है, अगर आपको 45 के आसपास मिल जाए तो ज्यादा बहतर है, हाँ, अगर यह लांग टरम करे लेना है तो बिल्कुल यहां पर लिजिए, दो से तीन साल से ज्यादा कर लिजिए, कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि मुवमेंट से उपर काफी ज्यादा हो चुका है, यह 100% का मुवमेंट कर चुका है, मातर दो महने में, दो से तीन महने में 100%, 27-24 हो गया, तो यहां पर हो सकता है, थोड़ा से यह साइडवेज हो जाए, सस्टेन कर जाए, अगर यह साइडवेज हो जाता है, तो साइडवेज में अकुम सकते हैं तो यह मेरा व्यू है सोकली लेंड और आई आर एकसी सेयर पर तो जैसा कि मैंने कहा था दोस्तों कि बहुत सारे लोग ने नाम लिखे नहीं बेज़ा अपने सवाल में तो उनके सवाल रिजेक्ट हो गए कुछ लोग संडे को बेज रहे तो उनके सवाल में नहीं ले